pushpa pushparaj मैं झुकेगा नहीं साला।
मूवी की शुरुआत में हमें ये देखने को मिलता है कि लाल चंदन लकड़ी की कैसे स्मगलिंग की जाती है। ये ज्यादातर जापान की शादियों में यूज किया जाता है, जो कि अधिकांश मद्रास के जंगलों में पाई जाती है। इसे इंडिया से जापान व दुनिया के और भी कोनों में निर्यात किया जाता है, वो भी महंगे दामों पर। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है हमारे हीरो की तरफ, यानी एंट्री होती है allu arjun के, जिनका नाम इस मूवी में pushparaj है। यहाँ पर हम देखते हैं कि pushparaj उन चंदन की लकड़ियों को स्मगल करके लेकर जाता है, तभी उसे पुलिस पकड़ लेती है। तब यहाँ पर pushparaj उन्हें एक लाख रुपए की रिश्वत देता है और पुलिस वाले उसे छोड़ देते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम pushpa के कैरेक्टर के बारे में जान पाते हैं कि उसके पास ज्यादा कुछ पैसे नहीं होते, लेकिन उस व्यक्ति को अपनी इज्जत काफी ज्यादा प्यारी होती है। और यहाँ पर हमें यह भी दिखाया जाता है कि किस तरह से वो मजदूर से एक स्मगलर बना। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है कि pushparaj एक मजदूर के कैरेक्टर में होते हैं, जहां पर वो स्मगलिंग कर रहा होता है। तभी वहां पर एंट्री होती है डीएसपी गोविंद की। डीएसपी गोविंद का नाम सुनते ही सभी वर्कर्स लोग वहां से भागने लगते हैं। तभी pushpa उन लोगों को एक प्लान बताता है और लकड़ियों को जंगल में छिपा देता है। और जब डीएसपी गोविंद यहाँ पर आते हैं तो उनको लकड़ियां नहीं मिलती और वो गन दिखाकर pushpa को धमकाने लगते हैं। pushpa उल्टा उन लोग को ही धमकाता है कि आप तो सिर्फ चार ही लोग हैं और हम तो साठ सत्तर मजदूर, आप हमारा कुछ भी नहीं कर सकते। मजबूरन डीएसपी गोविंद को यहाँ से जाना पड़ता है। ऐसे ही pushpa का ये स्मगलिंग का काम चलता रहता है, लेकिन कुछ ही दिन बाद गोविंद वहां पर सारी पुलिस फोर्स लेकर आ जाता है। वो वर्कर्स पर हमला करने ही वाला होता है, तभी pushpa और उनकी जो टीम है वो सभी उन पुलिस वालों पर पत्थर से हमला करने लग जाते हैं। तभी pushpa मौके का फायदा उठाकर वो ट्रक जिसमें लाल चंदन लकड़ी है उसे लेकर वहां से भाग जाता है और पुलिस उसे पकड़े इससे पहले ही वो पूरे के पूरे ट्रक को कहीं पर छिपा देता है। पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेती है और काफी मारती है, लेकिन वो कुछ भी नहीं बताता कि वो ट्रक है कहाँ। उसी बीच एक पुलिस वाला वहां पर pushpa को नाजायज कहकर बुलाता है, जिसकी बात सुनकर pushpa को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है। और यहाँ पर हमें फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि बचपन से ही pushpa का एक सौतेला भाई है जो इनकी फैमिली को परेशान करता आ रहा है, इसलिए pushpa कभी भी कहीं पर भी अपना सरनेम नहीं बताता, सिर्फ वो अपना नाम pushparaj ही बताता है। फिर यहाँ पर ये चंदन की स्मगलिंग का बिजनेस जिनका था वो लोग यहाँ पर आ जाते हैं। यहीं पर फिर एंट्री होती है तीन लोगों की। सबसे छोटे का नाम होता है जॉली रेड्डी और बड़े भाई का नाम होता है जग्गा रेड्डी और उनके सबसे बड़े भाई का नाम होता है उंदा रेड्डी। इन लोगों का दरअसल काम कैसा चलता है कि मजदूर लोग जंगल से ये लकड़ी लेकर आते हैं और ये तीनों भाई मिलकर एक मंगल सीनू नाम के व्यक्ति को ये लकड़ियां बेच देते हैं। वो व्यक्ति लकड़ियों को बाकी जगह पर भिजवाता है और इसकी अच्छी खासी कीमत लेता है। यहाँ पर जग्गा रेड्डी pushpa की बेल कराता है और उसे वो कुछ पैसे भी देता है। pushpa यहाँ पर पैसे लेने के बाद वो लोकेशन बता देता है जहाँ पर उसने ट्रक को छुपाया था और उनके पास यहाँ पर एक ऑफर रखता है। pushpa बताता है कि मेरे पास एक प्लान है, क्योंकि हर बार डीएसपी गोविंद इन लोगों के काम में टांग अड़ाता है। pushpa कहता है कि मेरा ये जो प्लान है इसकी वजह से हमारा ये जो काम है अच्छा खासा चलता रहेगा।
यहाँ पर कुंडा रेड्डी उसे पांच लाख रुपए ऑफर करता है। pushpa यहाँ पर कहता है कि मुझे पांच लाख रुपए नहीं चाहिए, बल्कि मैं तुम्हारे बिजनेस में पांच परसेंट का पार्टनर बनना चाहता हूँ और आज से वो मजदूरी नहीं करेगा, वो सिर्फ इन लोगों के साथ पार्टनरशिप में रहेगा। दरअसल pushpa को पांच लाख रुपए मिलने वाले थे, लेकिन पार्टनरशिप में उसे दो या तीन लाख रुपए ही मिलेंगे, लेकिन फिर भी वो इसके लिए तैयार होता है, इसीलिए कुंडा रेड्डी उसे अपना पार्टनर बना लेता है। दरअसल उसका प्लान ऐसा होता है कि वो लकड़ियों को ट्रक के नीचे रखकर ऊपर दूध के कंटेनर रख देता है, जिससे कि पुलिस वालों को ये लगे कि दूध सप्लाई हो रहा है, लेकिन दरअसल उस दूध के कंटेनर के नीचे लकड़ियां सप्लाई की जा रही होती है। ऐसा ही इनका बिजनेस कई दिनों तक चलता रहता है, कोई भी रुकावट नहीं आती, पुलिस वालों को जरा सा भी शक नहीं होता। अब यहाँ पर एंट्री होती है शिवबली की, जिसे देखकर हमारा हीरो यहाँ पर अपना दिल खो बैठता है, यानी कि पहली नजर में ही देखते ही उसको प्यार हो जाता है उससे। लेकिन यहाँ पर शिवबली उसकी तरफ देखती भी नहीं है। अब यहाँ पर हम देखते हैं मंगल सीनू को, वो कुंडा रेड्डी के यहाँ बहुत सारी लाल चंदन लकड़ी रखकर चला जाता है। वो दरअसल ऐसा क्यों करता है कि उसके गोदाम में छापा पड़ा है, इसलिए वो छुपाने के लिए यहाँ पर लकड़ियों को रख देता है। कुंडा रेड्डी यहाँ पर इसकी जिम्मेदारी pushpa को दे देता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि pushpa ऐसे ही बिजनेस को अच्छा खासा चला रहा था, लेकिन इन्हीं लोगों के दो आदमी को एक दिन पुलिस पकड़ लेती है और इनमें से एक वर्कर शिव बली का पिता भी था। वो दोनों वर्करों को जब पुलिस मारती है तो वो सब कुछ बता देते हैं कि ये लाल चंदन कहाँ पर है। डीएसपी और उनकी टीम यहाँ पर पहुंचने ही वाली थी, तभी pushpa को ये बात पता चल जाती है और pushpa और जितने भी वर्कर्स वहां पर थे, तभी वहां पर वो सभी वर्कर्स मिलकर उस लाल चंदन को उस बहती हुई नदी में बहा देते हैं और वो अपने दोस्त कटलेट से बोलता है उसे कुछ पैसे देते हुए कि आगे का डैम बंद करवा दे और वो ऑफिसर को कुछ पैसे खिला दे। और यहाँ पर हम ये देखते हैं कि वो लोग आखिरी सेकंड में डैम बंद करवा देते हैं और लाल चंदन को वहीं से रिकवर करते हैं। और इधर भी जब पुलिस वाले आते हैं तो उन्हें कुछ भी नहीं मिलता। इस सब करने के बाद इनकी एक सक्सेस पार्टी होती है, जहां पर मंगल सीनू के भी आदमी आए थे। वो लोग ये बात कर रहे होते हैं कि मंगल सीनू इन लोगों को कब से धोखा देते आ रहा है। जैसा कि मैंने आपको कुछ समय पहले बताया कि मंगल सीनू कुंडा रेड्डी का पार्टनर है। कुंडा रेड्डी सारी की सारी लकड़ी सीनू को बेच देता है, सीनू उस लकड़ी को चेन्नई भिजवाता है। दरअसल यहाँ पर मंगल सीनू धोखा कैसे करता है कि वो लकड़ियों को दो करोड़ में बेचता है, लेकिन वो कुंडा रेड्डी को मात्र पच्चीस लाख रुपए ही देता है। ये बात यहाँ पर pushpa सुन लेता है और ये बात जाके वो कुंडा रेड्डी को बताता है। कुंडा रेड्डी pushpa को बोलता है कि तुम जाकर मंगल सीनू से बात करो, अगर मंगल सीनू मान जाता है फिफ्टी परसेंट पार्टनरशिप के लिए तो ठीक है, नहीं तो फिर तुम्हारी जान चली जाएगी। यहाँ पर फिर सीन शिफ्ट होता है। pushpa जाकर शिवबली के पिता को समझाता है कि मैं तुम्हारी बेटी से प्यार करता हूँ। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि ये लोग रिश्ता लेकर उसके घर जाते हैं, लेकिन उसी बीच pushpa का भाई आ जाता है और वो वहां पर बखेड़ा करने लगता है। वो pushpa के बारे में काफी भला बुरा बोलता है और इसी बीच pushpa और उसकी लड़ाई होने लग जाती है। यहाँ पर इन दोनों का रिश्ता टूट जाता है। यहाँ पर अगले सीन में हम देखते हैं कि pushpa मंगल सीनू के घर जाता है और उसे कहता है कि एक करोड़ रुपए उसे चाहिए, नहीं तो वो सीधा सीधा चेन्नई में ही जाकर इन लकड़ियों को सप्लाई करेगा। यहाँ पर इतना सुनते ही मंगल सीनू के आदमी pushpa पर हमला कर देते हैं, लेकिन यहाँ पर सभी के सभी कमजोर पड़ जाते हैं और pushpa सभी को बड़ी बुरी ही तरह से मारता है और वहाँ से चला जाता है। यहाँ पर अगले सीन में हम देखते हैं कि वो डायरेक्टली चेन्नई चला गया था। मुर्गन के पास जाकर वो चंदन की लकड़ियों की डील करता है। अभी उन लोगों को तीन करोड़ रुपए मिलने वाले थे। ये बात वो कॉल करके सीधा कोंडा रेड्डी को बताता है। कोंडा रेड्डी यहाँ पर काफी गुस्से में था, लेकिन वो फिर भी मान जाता है। यहाँ पर कोंडा रेड्डी इसीलिए गुस्सा में था कि pushpa को पहले मात्र पांच परसेंट ही दिया जाता था, अब वो सीधा पचास परसेंट की कमाई करेगा। यहाँ पर हम देखते हैं कि कोंडा रेड्डी का छोटा भाई दो लोगों को पकड़ लेता है, दो में से एक आदमी को मार देता है। वहां पर एक और आदमी था शिवबली का पिता, वो शिवबली को वहां पर बुलाता है और बोलता है कि उसके साथ एक रात बिताना चाहता है। उसे धमकी देता है कि तुम अगर मेरे साथ एक रात नहीं बिताओगी तो मैं तुम्हारे पिता को मार दूंगा। शिवबली यहाँ पर ये सारी बात जाकर pushpa को बताती है। pushpa यहाँ पर थोड़ी भाव खाता है, लेकिन आखिरकार मान जाता है और जाकर वो सीधा ही जॉली रेड्डी को बहुत ही बुरी तरह से मारता है। फिर वहीं अगले सीन में हम देखते हैं कि pushpa और कटलेट दोनों ही जॉली की बात कर रहे थे और कुंडा रेड्डी ये सब सुन लेता है। यहाँ पर pushpa के पास सारे के सारे पैसे थे जो भी उसने लकड़ियों को सप्लाई करके कमाया था, इसलिए कुंडा रेड्डी उसे मार नहीं सकता था। वो कहता है कि सारे पैसे मिल जाने के बाद इसे हम मार देंगे। पैसे मिलने के बाद वो pushpa को मारने ही जा रहे थे कि उसी वक्त वहां पर मंगल सीनू के आदमी आ जाते हैं और वो उन सभी पर हमला करने लगते हैं। pushpa इस बात का फायदा उठाकर वहां से भागने लगता है। pushpa के यहाँ पर हाथ बंधे हुए थे, लेकिन फिर भी वो सत्तर अस्सी लोगों से फाइट करके वहां से बचते बचाते हुए निकल जाता है। अंत में वो सीनू के साले को भी मार देता है। इस फाइट में कोंडा रेड्डी मारा जाता है। जब यहाँ पर सीन दिखाया जाता है उसके अंतिम संस्कार का, तब यहाँ पर पहले सिंडिकेट मंगल सीनू था जो कि अपने काम की कुछ कमीशन एमएलए को देता था, लेकिन उसे भी वो झूठ बोलता था, इसलिए pushpa से ये सारी बात क्लियर की जाती है। pushpa यहाँ पर सारी हकीकत बता देता है कि कितने में माल बेचा जाता था और कितना पैसा तुम्हें दिया जाता था। pushpa यहाँ पर एमएलए को ज्यादा पैसे देने का ऑफर करता है। pushpa यहाँ पर कहता है कि मैं तुम्हें तीन करोड़ रुपए दूंगा। तब यहाँ पर एमएलए pushpa को सिंडिकेट का हेड बना देता है और यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि कुछ ही सालों में pushpa इस धंधे का राजा बन चुका है और वहाँ का जो एमएलए था वो भी मिनिस्टर बन चुका है और पावर भी उसके हाथ में काफी ज्यादा आ चुकी है। डीएसपी गोविंद को यहाँ से ट्रांसफर कर दिया जाता है और वहाँ पर नया डीएसपी आता है जिसका नाम होता है और सिंह शेखावत। यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि कुछ ही दिनों बाद शिवबली और pushpa की शादी होने वाली थी और वो अपनी शादी का कार्ड देने के लिए शेखावत के पास जाता है और उससे थोड़ा रूडली बात करता है। तो शेखावत pushpa की बातों से काफ़ी गुस्सा हो जाता है और pushpa की बेइज्जती करता है, उसे यहाँ पर नाजायज बोलता है। pushpa यहाँ पर कुछ भी उसे नहीं बोलता, अपने गुस्से को शांत कर लेता है। फिर ऐसे ही कुछ ही महीने चलते रहता है। कुछ ही महीनों बाद जब pushpa की शादी होती है, यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि pushpa शेखावत के पास था। वो उसे बोलने लगता है कि मेरी शादी हो रही है, इस वजह से मेरी माँ बहुत खुश है, इसीलिए वो उस दिन पुलिस स्टेशन में कुछ नहीं बोला और वो कहता है कि आज से मेरी शादी हो जाएगी और अब से मैं तुम्हें एक भी पैसा नहीं दूंगा। यहाँ पर pushpa शेखावत को कहता है कि तुम वर्दी के बिना कुछ भी नहीं हो और काफी भला बुरा बोलता है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि यहाँ pushpa की शादी हो रही होती है और शेखावत पूरे बदले की आग में तड़प रहा होता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि pushpa के तीन आदमी हैं, पहला ये शेखावत, दूसरा मंगल सीनू और तीसरा जॉली रेड्डी।
दोस्तों ये थी स्टोरी यहाँ पर pushpa के पार्ट वन की और ये यहाँ पर खत्म हो जाती है और ये एंडिंग काफ़ी ज़बरदस्त सस्पेंस के साथ होती है। यहाँ पर कई सारे सवाल उठते हैं कि आखिर कैसे शेखावत pushpa से बदला लेगा और pushpa के तीन आदमियों में से मेन आदमी वो भी है, उसके जाने से क्या इसके बिजनेस में कोई असर होगा? ऐसे कई सारे सवालों के जवाब हमें अगले पार्ट में मिलेंगे। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आपको ये स्टोरी काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। सो पसंद आई हो तो वीडियो को भी लाइक करें, दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें और साथ ही साथ और भी ऐसे लेटेस्ट मूवी की स्टोरी से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।